नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास एक प्रोडक्ट है Cotaryl for dry skin, Cotaryl for dry skin. तो ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। ये क्या काम में आता है इसको मैं बताता हूँ आपको। ठंड के दिनों में आपको एड़ियों के फटने की शिकायत होती है, तो उसके लिए जो है आप बहुत तरह के बोरोप्लस भी लगाते हैं या क्रैक क्रीम लगाते हैं और बहुत ही तरह तरह के अलग अलग तरह से आप ट्राई करते हैं। कभी नमक पानी, गर्म पानी में पैर धो के नमक पानी में डुबो कर रखते हैं, फिर मॉइस्चराइज़र लगाते हैं, वैसलीन लगाते हैं, तो इससे आपकी जो है फटी एड़ियाँ जो है ठीक हो जाती हैं। लेकिन उसी तरह का एक और एक पुराना प्रोडक्ट है बहुत ही कोटारिल। तो असल में यूरिया आपको क्रीम मिलते हैं, तो उसी तरह का ये भी एक यूरिया वाला ही क्रीम है, कोटारिल इसको कहते हैं, cream of urea with natural moisturising factors. तो इसकी आप कंपोजिशन हम लोग देख लेते हैं। कंपोजिशन में आपको यहाँ पर यूरिया जो है इसका मेन इंग्रेडिएंट है वो है बारह परसेंट, और लैक्टिक एसिड जो है छः परसेंट है, ग्लाइसिन थ्री परसेंट है, एमोनियम क्लोराइड ज़ीरो पॉइंट फाइव है, सोडियम क्लोराइड भी ज़ीरो पॉइंट फाइव है, पोटेशियम क्लोराइड भी ज़ीरो पॉइंट फाइव है, कैल्शियम लैक्टेट ज़ीरो पॉइंट फाइव है, मैग्नीशियम क्लोराइड ज़ीरो पॉइंट थ्री है और sodium dihydrogen phosphate dihydrate zero point five है और बेस जो है अपना दिया हुआ है। और इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ है कि store at a temperature not exceeding twenty five degree Celsius for external use only. ये 50 ग्राम का पैकेट है, 50 ग्राम, इसका मूल्य जो है आपको तिरासी रुपये है। आप इसे ऑनलाइन जो है किसी भी फार्मेसी, मेडलाइफ, वन एम जी इत्यादि से परचेज कर सकते हैं। तो ये 19 का मैन्युफैक्चरिंग है, एक्सपायरी 21 है, यानी दो साल को आपको एक्सपायरी उसका यूज करने का टाइम मिलता है फॉर ड्राई स्किन। और यहाँ पर आप लिखा हुआ है, कंपनी दावा करती है for the treatment of dry and hyperkeratotic skin and all type of ichthyosis. Ichthyosis मतलब स्किन कंडीशन जिसमें अत्यधिक स्किन जो है बहुत ही स्केल्स टाइप के मछली की तरह बन जाते हैं, तो उसमें भी आप यूज कर सकते हैं, उसमें राहत पहुंचाती है। डायरेक्शन इसका यूज करने के लिखा हुआ है कि अफेक्टेड स्किन में आप two to three times daily इसे लगाएं और डायरेक्टेड बाय the physician, यानी आपका डॉक्टरी चिकित्सा परामर्श से भी आप इसे उपयोग करें। तो यानी ये कुल मिलाकर ये यूरिया बेस्ड प्रोडक्ट है। इस तरह का आप खोलेंगे तो आपको एक इसके ऊपर ढक्कन मिलेगा, उसे लगता है मैंने कहीं फेंक दिया है, तो उस ढक्कन को खोलने के बाद आपको इस तरह का क्रीम जो है आपको देखने को मिलेगा। तो आप देख लीजिए फिर से, इस तरह का क्रीम है ये हमारे पास जो है। ये पचास ग्राम का प्रोडक्ट है, पचास ग्राम आपको तिरासी रुपये में। तो इसे जब हम इस तरह लगाएँगे तो ये लगाने के बाद एक हल्की सी एक सफ़ेद परत ये छोड़ रहा है और इसकी सुगंध हम लोग चेक कर लेते हैं। तो बहुत ही अच्छा सुगंध तो इसमें है, दवाई दवाई जैसा तो नहीं महक रहा। तो इस तरह का आप इसको लगा लेंगे। तो मैंने इसको आप फटी एड़ियों में जो है, यहाँ मैंने ऐसे लगा के दिखा दिया आपको, फटी एड़ियों में जो है आप लगा सकते हैं। फटी एड़ियों में जब लगाने के बाद मैं बाद में बताऊंगा कि किस तरह का इसमें ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इसे मेरे एक दोस्त ने रिकमेंड किया था, ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, बहुत ही फेमस है। यूरिया जो है आपको स्किन को सॉफ्ट करता है और नए सेल बनाने में मदद करता है, तो फटी एड़ियों के लिए बहुत ही अच्छा है। और इसका घरेलू उपाय भी एक बता देता हूँ मैं कि घरे में आप यदि मोम और सरसों तेल और थोड़ा सा कपूर मिला के भी बनाते हैं, यानी आप सरसों तेल गर्म कर लीजिए, उसमें मोम जो है आपको हनी वाला मोम जो है मिल जाए तो वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, नहीं तो कोई भी मोमबत्ती वाला मोम से भी काम चल जाता है। तो उसको ये ऐसा बना दे कि वो क्रीम टाइप टेक्सचर में हो जाए, गर्म कर लें, उसमें थोड़ा सा कपूर जो है मिला दें, तो उसका भी जो क्रीम बनता है वो भी बहुत ही बढ़िया रहता है। इस तरह का मैंने एक बार बनाया था, ये ख़त्म हो गया है इसलिए दिखा नहीं पा रहा हूँ। यहाँ पर आप थोड़ा सा बचा हुआ है देख सकते हैं। इस तरह की जो है, ठीक से फोकस करता हूँ, इस तरह का आपको क्रीम जो है ये भी आपको, ये तो और ज़्यादा मोटा रहता है देखिए, लेकिन ये ज़्यादा लाभदायक है मेरे विचार से। COTARYL CREAM तो मैंने यूज कर रहा हूँ, लेकिन ये सबसे अच्छा देसी जो है ये हमारा, ये सबसे बढ़िया है। मोम, सरसों तेल और कपूर थोड़ा ले लीजिए, कपूर से क्या होगा, सुगंध थोड़ा अच्छा आ जाएगा। और ज़्यादा नहीं बनाइएगा, एक सीज़न पार हो जाए, क्योंकि अगले साल फिर तेल जो है वो थोड़ा सा ख़राब होने लग जाता तो गंध अच्छा नहीं लगता है। तो सबसे अच्छा मेरे विचार से यही है, ये तो सदाबहार है। आप इसको रामदेव बाबा वाले जो हैं वीडियो में भी आप देख सकते हैं, इसकी बनाने की विधि दी हुई रहती है। तो कुल मिलाकर आप इसे बनाएं तो इसे यूज करें, और यदि नहीं बनाना चाहते हैं तो यूरिया बेस्ड जो है ये कोटारिल जो है आप ज़रूर इस्तेमाल करें। इसका लिंक तो मैं दे नहीं पाऊँगा शायद, या देखता हूँ यदि मिल जाता है तो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये आपको दुकान में भी आसानी से उपलब्ध हो जाता है, या फिर मैंने जैसे बताया कि मेडलाइफ में या वन एम जी इत्यादि जो कंपनी है दवाई वाली, ऑनलाइन जो है शॉपिंग वाली, उन पर आसानी से आप परचेज कर सकते हैं। धन्यवाद। अगले वीडियो में हम किसी और प्रोडक्ट का रिव्यू करेंगे। शुभ रात्रि।